हरियाणा के faridabad गांव पल्ला में दबंगों की दबंगई वाली तस्वीरें सामने आई, जिसमें दर्जनों युवक और महिलाएं हाथों में लाठी डंडे लेकर सड़क पर घर के सामने खड़े होकर धमकाते हुए नजर आ रहे हैं। पीड़ित परिवार ने एक वीडियो बनाया और वीडियो के साथ लिखित रूप में पल्ला थाने में शिकायत भी दी, मगर अभी तक इसकी कोई भी कार्रवाई नहीं हो पाई है। पीड़ित परिवार ने बताया कि उनके पड़ोसी उनसे द्वेष की भावना रखते हुए झगड़ा करते हैं और गांव छोड़ने की धमकी भी देते हैं। दबंगों की ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। तस्वीर में युवक हाथों में डंडे लेकर पीड़ित परिवार को पीटने की धमकी देता हुआ नजर आ रहा है।
आप सबसे बात करने की जो नौबत आई है वो ये है कि आज 15-20 लड़के जो गुंडे टाइप के हैं, उन्होंने डंडों से लेके हथियारों से लेके हमारे घर पर हम पर हमला किया है, मारने की कोशिश की है और हमें धमकी दी है कि या तो आप गांव छोड़कर भाग जाओ, नहीं तो आपको जान से मार देंगे।
uttarakhand के जिला उधम सिंह नगर के पुलभट्टा थाना क्षेत्र किशा में बीते बुधवार को 7 माह की मासूम के अपनी मां के पास से रोते हुए चोरी होने की घटना सामने आई है, जिसका संज्ञान लेते हुए थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। बच्ची की तलाश के लिए एसओजी सहित 3 टीमों का गठन किया गया है। जानकारी के मुताबिक पुलभट्टा थाना क्षेत्र के किछा रोड पर रिलायंस पेट्रोल पंप के पास लोहार परिवार रहता है।
हमें 4 बजे के टाइम पर पता लगा हमारी बच्ची बिस्तर पे नहीं है।
तो कब आपने उसको सुलाया था, कब देखा था लास्ट टाइम?
अपने पास से लाया था दूध पिला के रात में।
अच्छा, फिर
फिर सुबह के टाइम पर हम देखा तो हमारी बच्ची गायब हो गई।
कितने बजे देखा आपने?
4 बजे के टाइम पर जब ये रोड की लाइट चली जाती है उसके बाद हमने देखा था।
हाँ, तो सोते हुए कोई ले गया है?
हाँ, चद्दर में, सफ़ेद चद्दर में हमने लौटा दी थी उसे। हमने कहा मच्छर उससे काटेंगे तो इसी में।
कितने कितने दिन की थी?
7 महीने की थी। हम बहुत परेशान है भैया, हमारा सीना फटा जा रहा है ना रोटी तक ना खा रहे हैं
तो पुलिस को फिर बताया आपने?
जी। बताया, वो भी बहुत सहायता कर रहे हैं हमारी।
रामगंज तहसील में पहले सीएनजी गैस पंप का शुभारंभ हुआ। टोरंटो गैस कंपनी के assistant general manager Nitin Mundal ने फीता काटकर वाहनों में गैस रिफिलिंग का कार्य शुरू किया। इस दौरान कंपनी के मैनेजर दीपक पटेल और इंजीनियर विपुल शर्मा मौजूद रहे। क्षेत्र के उनवा रोड पर राज फिलिंग पेट्रोल पंप पर अब पेट्रोल डीजल के साथ साथ वाहनों को सीएनजी गैस भी उपलब्ध होगी। राज फिलिंग के संचालक फारूक अहमद ने बताया कि कुछ दिनों पहले वाहनों में गैस रिफिलिंग का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था। उन्होंने बताया कि ramganj mandi तहसील में पहला पंप है जहां सीएनजी गैस उपलब्ध है। पूर्व में वाहनों को सीएनजी गैस लेने के लिए कोटा जाना पड़ता था। आज से नियमित रूप से पेट्रोल पंप पर गैस भी उपलब्ध होगी।
कोरोना महामारी के चलते संभल के मौलानाओं ने लोगों के लिए संदेश दिया है कि कोरोना से सभी लोग परेशान हैं। सरकार जनता को बचाने के लिए प्रयास कर रही है। सभी लोग अपने घरों में ही रहकर lockdown का पालन कर रहे हैं। वैसे ही जुमा, अलविदा और ईद पर घरों में ही रहना है। ईद का त्योहार सबसे ज्यादा खुशी का त्योहार होता है। लोग पूरे महीने रोजा रखने के बाद ईद का बेसब्री से इंतजार करते हैं और ईद की नमाज अदा करते हैं। लेकिन इस बार कोरोना के चलते नमाज घर पर ही अदा करनी होगी। सभी लोगों को हमारे कोरोना योद्धाओं, डॉक्टर, पुलिस और सफाई कर्मियों का सम्मान करना होगा और उनका सहयोग भी करना होगा।
मैं अपील करना चाहता हूँ और शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि lockdown बढ़ाया। lockdown बढ़ाने के साथ साथ हमें अपील करनी है उन माँ बहनों से, उन बेटियों से जो बाज़ारों को जाती हैं, शॉपिंग मॉलों में जाती हैं, उससे परहेज़ करें, वो कहीं नहीं जाएं। बाज़ारों में लेडीज़ें नहीं घूमें, क्योंकि आपने देखा होगा कि कुछ चंद दिनों पहले जमात के लोगों को बदनाम किया गया। हम चाहते ये हैं कि ख़ास तौर से मुसलमान कौम से अपील है मेरी कि वो बाज़ारों से परहेज़ करें, क्योंकि अगर महामारी बढ़ी तो ये सीधा सीधा इल्ज़ाम मुसलमानों पर आएगा और ये बुर्का वालियों से आएगा।
जनपद में lockdown का पूर्णतया अनुपालन कराया जा रहा है और सभी से अपील की जा रही है अपने परिवार के साथ रहें, घरों में रहें, अनावश्यक रूप से बाहर मत निकलें। कोई भी सामान लेने अगर निकलते हैं तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, मास्क लगाएं। अगर वो दो पहिया वाहन से जा रहे हैं तो अकेले जाएं, चार पहिया वाहन से जा रहे हैं तो एक ड्राइवर और एक पीछे सवारी जाए। कल अलविदा है और उसके आने वाला ईद का त्यौहार है, तो सभी से अपील की जा रही है कि आप अपने परिवार के साथ रहें, अपने घरों में रहें, अकेले ही मनाएं, उसके अपने परिवार के साथ मनाएं। कहीं भी सार्वजनिक रूप से कोई कार्यक्रम आयोजित मत करें, ना ही अलविदा की ना ही ईद की। ये सभी लोग अपने अपने परिवार में रहें, अपने परिवारों के साथ ये त्यौहार मनाएं। आने वाला सारे त्यौहार सभी लोग से अपील की जा रही है कि अपने घरों में रहें और घर में रहकर ही मनाएं।